सास बहु का प्यार। अर्चना को लड़की हुई। नॉर्मल डिलीवरी होने के कारण उसी दिन हॉस्पिटल से छुट्टी मिल गई। पहला बच्चा था, घर में सभी बहुत खुश थे। सासू जी बहू के आराम के लिए हॉल के पास वाले कमरे में बिस्तर लगा रही थी। बहू शाम को घर आ गई। बच्ची को देखने और अर्चना की खबर पूछने रिश्तेदार व पड़ोसी आने लगे। सासू माँ घर का सारा काम भी करती, अर्चना व बच्चे का ध्यान भी रखती और आने वालों का स्वागत भी करती। कहते हैं सभी एक जैसे नहीं होते, सभी अपनी अपनी सलाह अर्चना की सास को देकर जाते। अर्चना को अंदर से सब सुनाई देता था। उस दिन उसी दिन एक पड़ोसी की पत्नी आई और कहने लगी, देखो वैसे तो हम डिलीवरी में पूरा मेवा, गोंद, घी, काजू, बादाम, पिस्ता सब डालकर लड्डू बनाते हैं, पर अपने लड़कियों के लिए। अब बहू है और लड़की पैदा हुई है तो थोड़ा कम भी चल जाएगा। बादाम बहुत महंगे हैं, इसीलिए 500 ग्राम के बदले 150 ग्राम ले लेना और वैसे ही सभी मेवा थोड़ा थोड़ा कम कर देना और लड्डू कम न बने इसके लिए गेहूं का आटा ज़्यादा ले लेना। अर्चना की सास सब सुनती रही। अर्चना अंदर से सब सुनाई दे रहा था। पड़ोसन चली गई। ससुर जी बोले, देखो मैं बाज़ार जा रहा हूँ, तुम मुझे लिखवा दो क्या लाना है, कोई चीज़ बाकी ना रहे। अर्चना की सास ने सामान लिखवाया। हर चीज़ उनकी लड़की की डिलीवरी के समय से ज़्यादा ही था। ससुर जी ने पूछा, इस बार सभी सामान ज़्यादा है, क्या तुम भी लड्डू खाने वाली हो? तब अर्चना की सास बोली, सुनो, जब बेटी को डिलीवरी आई थी तब हमारी परिस्थिति अच्छी नहीं थी और आवक भी कम थी। तब आप अकेले कमाते थे, अब बेटा भी कमाता है। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि बहू के समय मैं वो सब चीज़ें बनाऊँ जो बेटी के समय नहीं कर पाई। क्या बहू हमारी बेटी नहीं? और सबसे बड़ी बात यह कि बच्चा होते समय तकलीफ़ तो दोनों को एक सी होती है, इसीलिए मैंने बादाम ज़्यादा लिखवाए हैं। लड्डू मैं तो डालूंगी ही, पर बादाम भी हलवा बनाकर खिलाऊंगी, जिससे बहू की कमजोरी नहीं आए और बहू पोती हमेशा स्वस्थ रहें। अर्चना अंदर से सब सुन रही थी और सोच रही थी, मैं कितनी खुशकिस्मत हूँ। और थोड़ी देर बाद जब सासू जी रूम में आई तो अर्चना बोली, क्या मैं आपको मम्मी जी की जगह मम्मी कहूँ? बस फिर क्या, दोनों के आंखों में आंसू थे।